नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आपको बता दें, इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। कोर्ट से संजय राउत को बड़ा झटका लगा है। शिवसेना सांसद संजय राउत को चार दिन की ED की कस्टडी में भेज दिया गया है। जी हां, बिल्कुल सही सुना आपने। पात्रा चौल भूमि घोटाले से जुड़ा मामला था, जिसमें कल देर रात रविवार को संजय राउत को ED द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया था और आज कोर्ट में उनकी पेशी थी। कोर्ट में पेशी के दौरान कई सारी दलीलें दी गई। दलीलों, जब दोनों पक्षों की दलील खत्म हो गई तो कोर्ट ने अपना फैसला सुनाते हुए संजय राउत को चार दिन की ED रिमांड में भेज दिया है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। इस वक्त की यह बड़ी खबर है। पात्रा चौल भूमि घोटाले मामले में चार दिन की ED कस्टडी में संजय राउत को भेज दिया गया है। कोर्ट ने अपना फैसला सुना है। ED ने आठ दिन की रिमांड मांगी थी, लेकिन कोर्ट ने उन्हें चार दिन की रिमांड में भेजा है। पात्रा चौल भूमि घोटाले से जुड़ा मामला है। जब का आपको बता दें, छह सात आठ घंटे तक जो है काफी लंबी पूछताछ उनसे चली थी और आधी रात को शिवसेना नेता संजय राउत को गिरफ्तार कर लिया गया था। हालांकि राउत ने दावा किया कि वो निर्दोष है और उन्हें फंसाया जा रहा है। उनके मेडिकल के बाद उन्हें पीएमएलए अदालत में पेश किया गया। अदालत में जो संजय राउत है, उनके वकील की तरफ से यह दलील दी गई कि संजय राउत हार्ट के पेशेंट है, उन्हें हार्ट की बीमारी है, उनके साथ ऐसा नहीं करना चाहिए। इतनी लंबी पूछताछ चली है, घंटों पूछताछ चली है। जिसके बाद ED के वकील ने कहा कि मेडिकल जांच होकर आया है, वो पूरी तरीके से स्वस्थ नजर आए हैं, किसी तरीके की कोई परेशानी नहीं थी और ED उन्हें कह रही है कि आप घर का खाना खाइए, आप मेडिसिन लीजिए, लेकिन सवालों के जवाब दीजिए। संजय राउत को दो बार समन जारी किया गया, मानसून सत्र का हवाला दिया, कभी किसी और बीमारी का हवाला दिया और ED के सामने पेश नहीं हुए हैं, जिसके बाद ED को मजबूरन उनके घर पर दबिश देनी पड़ी। ग्यारह दशमलव चार लाख तकरीबन कैश जो है उनके घर से बरामद हुआ। एक साल के अंदर एक करोड़ रुपए की ट्रांजैक्शन किए गए हैं, जिसमें कई सारे ट्रांजैक्शन की डिटेल नहीं मिल पाई है। अब जीरो से शुरुआत करनी है, इन्वेस्टिगेशन करनी होगी, कितनी सैलरी है, कितने खर्च है, कहाँ दिया गया है, कितना लिया गया है, ट्रांजैक्शन की डिटेल्स कहाँ छुपाई गई है, इतने ट्रांजैक्शन साल भर में क्यों किए गए, एक करोड़ की में क्या लिया गया, अलीबाग में इतनी महंगी प्रॉपर्टी कहाँ से आई, Mumbai में इतनी महंगी प्रॉपर्टी कहाँ से आई, दादर में इतनी महंगी प्रॉपर्टी कहाँ से आई, पात्रा चौल भूमि घोटाले में संजय राउत का नाम आने के पीछे का कारण क्या है, पात्रा चौल भूमि घोटाले में जो मेन कल्प्रिट है सुजीत पाटकर, उनके साथ संजय राउत के कैसे रिश्ते थे, ट्रांजैक्शन किस तरीके से किया गया, उनकी पुरानी पत्नी के साथ किस तरीके का जो है रिश्ता वर्षा राउत यानी संजय राउत की पत्नी रखती थी, जो इतना बड़ा ट्रांजैक्शन किया। कई सारे सवाल हैं जिन सवालों के जवाब ED को चाहिए और इसी वजह से उन्होंने आठ दिन की रिमांड मांगी थी। जीरो से शुरुआत करनी है, सवालों का पहाड़ है, संजय राउत जांच में सहयोग नहीं कर रहे हैं तो साफ तौर पर ज्यादा वक्त चाहिए, लेकिन कोर्ट ने उन्हें चार दिन की अब रिमांड पर भेज दिया। संजय राउत के लिए भी बड़ा झटका है, जिन्होंने ये सोचा था कि वो इस मामले से आराम से निकल सकते हैं, क्योंकि जब ED उन्हें ले जा रही थी भगवा उन्होंने गमछा लहराया, विक्ट्री साइन दिया और उसके बाद ऐसा लग रहा था कि मानो संजय राउत जो है कोर्ट की कोर्ट के सामने से जो है निकल कर बाहर आ जाएंगे और कुछ नहीं होगा, लेकिन कोर्ट से ही उन्हें बड़ा झटका जो है मिला है। वहीं आपको बता दें कि संजय राउत की कोर्ट में पेशी के दौरान जो है परिवार से मिलने पहुंचे थे पूर्व सीएम uddhav thackeray. uddhav thackeray ने कहा कि देश में बदला लेने की राजनीति चल रही है, हमें अपने विरोधियों को जवाब देना होगा, जो भी हमारे खिलाफ बोलेगा उसे बताना होगा कि हम क्या है। उन्होंने कहा देश में लोकतंत्र के साथ खिलवाड़ हो रहा है, केंद्रीय एजेंसियों के जरिए हमें परेशान किया जा रहा है, जो भी उनका विरोध कर रहा है उसे जेल में डाला जा रहा है। उन्होंने कहा कि जो झुक जाए वो शिवसैनिक नहीं हो सकता। तो इस दौरान जो है uddhav thackeray संजय राउत की मां से मिले, उनकी पत्नी से मिले, उनके बेटे से मिले और उन्हें जो है बताते नजर आए कि कुछ भी नहीं होगा, कोई परेशानी नहीं होगी, जब समय आएगा तो देखिए क्या होगा, जब हमारा वक्त आएगा तब हम देखेंगे कि क्या किया जा सकता है। ऐसे में अब संजय राउत के लिए मुश्किलें जो है बढ़ गई है। संजय राउत की मुश्किलें जो साफ तौर पर देखने के लिए मिल रही है कि संजय राउत को कोर्ट की तरफ से चार दिन की ED रिमांड में भेज दिया गया है। बता दें कि ED जो है ED के को बहुत सारी दलीलें दी गई, उन्हें बताया गया कि किस तरीके से कितने भारी ट्रांजैक्शंस किए गए हैं, जो है दस लैंड पर जो है पार्सल्स खरीदे गए हैं या दस जगह पे प्रॉपर्टीज खरीदी गई है और उनके नाम पर एग्रीमेंट भी बनाया गया है। प्रवीण प्रवीण राउत जो है संजय राउत के फ्रंट मैन है, यानी उनका इस्तेमाल करके प्रवीण राउत का इस्तेमाल किया है संजय राउत ने। उन्होंने कहा कि उन्होंने अलीबाग में भी खरीदा है और उसके बाद सत्तर परसेंट जो है जो पेमेंट है, सेवेंटी परसेंट पेमेंट जो है कैश में की गई है। इतनी महंगी ज़मीन का पेमेंट कैश में करने का मतलब उनके पास कितनी भारी मात्रा में कैश जो है उनके पास अवेलेबल थी। और साथ ही साथ कहा गया है कि इन्होंने जो संजय राउत है, इस दलील दी गई ED की तरफ से कि इनके तरफ से जो इस पूरे patra chawl भूमि घोटाले मामले में सिर्फ एक का व्यक्ति है जो कि गवाह है, उस गवाह को भी परेशान किया गया, धमकी दिया गया, धमकी भरा पत्र दिए गए, उसके साथ भी गवाह के साथ छेड़छाड़ करने की कोशिश की गई, गाली गलौज किया गया और कई बार उन्हें समन जारी किया गया लेकिन वो समन में नहीं आए। दो बार समन जारी करने के बाद भी वो आने से मना करते रहे। उन्होंने जो विटनेस है, क्रुशियल विटनेस को भी टैम्पर करने की कोशिश की, इन्वेस्टिगेशन को और भी जो है डिसरप्ट करने की कोशिश की उन्होंने। तो ये लगातार जो है कहा जा रहा था कि किस तरीके से सारी चीज़ों का हटाया गया। वही आपको बता दें कि जहां पर जो है संजय राउत के जो वकील एडवोकेट थे अशोक मुंडारगी जो है राउत के, उन्होंने कहा था कि प्रवीण राउत को ED ने जनवरी में अरेस्ट कर लिया था, 2021 में रजिस्टर किया गया था ईसीआर, और ये जो जुर्म है वो 2018 का है। इनके और खुद के एप्लीकेशन में भी ये कहा गया कि प्रवीण राउत जो है संजय राउत के साथ जो इन्वेस्टिगेशन में उनका नाम से निकलकर सामने आया है, संजय राउत के क्लोज मैन है, लेकिन उनकी पोजीशन का इस्तेमाल किया गया था, संजय राउत के करीबी थे, इसलिए संजय राउत के पोस्ट का इस्तेमाल करके उन्होंने ये सारी चीजें की है। सिर्फ इसी बेसिस पे संजय राउत के खिलाफ कार्रवाई जो है बिल्कुल गलत है। तो इसमें साफ तौर पर देख सकते हैं कि संजय राउत की मुश्किलें अब बढ़ने वाली है। फिर से ED को जो वक्त चाहिए था संजय राउत से पूछताछ करने के लिए, कोर्ट ने वो वक्त ED को दे दिया। भले चार दिन कम दिए हैं, लेकिन चार दिन बाद फिर फैसला किया जाएगा कि रिमांड को आगे बढ़ाना है या फिर खत्म करना है। चार दिन का वक्त ED को दे दिया गया है, जो कि कहीं ना कहीं सफिशियंट है निकालने के लिए कि संजय राउत कहाँ गलत है, कहाँ पर उन्होंने जो है सारी चीजें की है। एक तरफ संजय राउत पर कार्रवाई हो रही है, कोर्ट में फैसले चल रहे हैं, दूसरी तरफ uddhav thackeray भी लगातार बयानबाजी करते नजर आए। uddhav thackeray की तरफ से कहा गया कि ऐसे लोगों के बुरे दिन आते हैं। उन्होंने भाजपा पर सवाल उठाते हुए कहा कि बुद्धि का उपयोग नहीं किया जा रहा, केवल शक्ति का उपयोग किया जा रहा है। दिन बदलते रहते हैं, ऐसे लोगों के बुरे दिन जरूर आते हैं। उद्धव ने कहा जो झुकने वाले थे वो चले गए, जो लोग उनके पास है वो हमाम में गए, लेकिन जब पानी बंद हो जाएगा तो फिर क्या होगा। उद्धव बोले संजय राउत बाला साहब का असली सैनिक है, वो झुकेगा नहीं। फिल्म पुष्पा में दिखाया है कि झुकेगा नहीं, लेकिन संजय असलियत में नहीं झुकेगा। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो है बहुत ही ज्यादा विश्वास uddhav thackeray को संजय राउत पर नजर आ रहा है। कह रहे हैं कि वो झुकेंगे नहीं, कुछ जो है परेशानी उन्हें नहीं होगी। तो साफ तौर पर यह बयान जो है दिया जा रहा है जेपी नड्डा के तरफ से। जेपी नड्डा, उद्धव ने कहा जेपी नड्डा के भाषण में लोकतंत्र नहीं था, आप बर्ताव आप लोगों के साथ आज कर रहे हैं, समय खराब होने पर जनता ऐसा ही आपसे ज्यादा बुरा बर्ताव करेगी। ED सीबीआई का इस्तेमाल है जो प्रजातंत्र कहाँ रह गया है। मेरे पिताजी ने हिटलर का एग्जाम्पल दिया था, एक समय था जब लगता था कि हिटलर जीत जाएगा, उस वक्त एक कार्टून बम से ज्यादा खतरनाक होता था। तब तानाशाही होती है, गुलामी तभी तक अच्छी लगने लगती है, लेकिन इसके बाद इसका जवाब मिलता है और जवाब मिलेगा। साफ तौर पर संजय राउत के लिए जो है अच्छा शिव सैनिक का गर्व करने के बाद पुष्पा जैसा झुकेगा नहीं वाले बयान दिए जा रहे हैं। परिवार से भी मुलाकात की गई और अब संजय राउत की जो है ED ने द्वारा जो कस्टडी मांगी गई थी, आठ दिन की कस्टडी मांगी गई थी। अब संजय राउत जो है कोर्ट में उनकी पेशी हुई और ED को चार दिन की रिमांड पर जो है ED को संजय राउत संजय राउत को ED की चार दिन के रिमांड पर कोर्ट ने भेजने का जो है फैसला सुना दिया है। तो ऐसे में हमने आपको ये पूरा मामला बड़े विस्तार से बताया कि पूरा मुद्दा क्या था और अब इस पूरे मुद्दे पर आपकी जो राय हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करें।